इस Video में डिटेल में बात करेंगे वेस्ट इंडीज और यूएसए के बीच में होने वाले सुपर एट के एक और मुकाबले की। तो दो ग्रुप में चार चार टीमें डिवाइड की गई हैं सुपर एट में। दोनों ही टीम वेस्ट इंडीज और यूएसए अपना पहला मैच हार के आ रही है। वेस्ट इंडीज को इंग्लैंड ने हराया, यूएसए को साउथ अफ्रीका ने हराया। अब क्या है कि दोनों ग्रुप में से दो दो टीम क्वालिफाई करेगी, फिर उनके बीच में सेमीफाइनल मुकाबला होगा। तो वेस्ट इंडीज़ की टीम ज़्यादा मजबूत है और वेस्ट इंडीज़ में ही मैचेज हो रहे हैं, तो इस मैच को 100% वेस्ट इंडीज़ की टीम विन करने वाली है। ये जो मैच होने वाला है बारबाडोस में होने वाला है, ब्रिज टाउन में होने वाला है, जहां की इंडिया और अफगानिस्तान का मैच हुआ था सुपर एट का। उसमें इंडिया ने 181 बनाया था, अफगानिस्तान की टीम को 134 पे ऑल आउट कर दिया था। यहाँ पे पेसर्स और स्पिनर दोनों को ही विकेट्स मिलते हैं, सभी मैचेज में आपको यही देखने को मिलेगा। यहाँ पे रन भी अच्छे बनते हैं, मतलब ये जो ब्रिज टाउन बारबाडोस की पिच है एक बैलेंस्ड पिच है, जहाँ की बैट्समैन भी इंपॉर्टेंट है, पेसर्स भी इंपॉर्टेंट है और स्पिनर्स भी इंपॉर्टेंट है। दस विकेट लिया पेसर्स ने, पहली इनिंग में चार, दूसरी इनिंग में छः पेसर्स ने। टोटल सात विकेट लिया स्पिनर ने, पहली इनिंग में तीन और दूसरी इनिंग में चार, ठीक है। तो ये चीज़ है। इसके पहले ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड का हुआ तो ऑस्ट्रेलिया ने 201 बनाया और इंग्लैंड एक सौ पैंसठ ही बना पाई। तो दोनों मैच में एक चीज़ कॉमन थी कि बैटिंग फर्स्ट करने वाले टीम ने मैच को जीता है। विकेट दोनों ही इनिंग में गिरे हैं, सात विकेट पेसर ने लिए और पाँच विकेट स्पिनर ने लिए। दोनों ही मैच में कॉमन चीज़ें ही हो रही हैं, पेसर स्पिनर दोनों को मदद मिल रही है, बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ज़्यादा रन बना रही है और सेकंड बैटिंग करने वाली भी ऐसा नहीं कि सौ के अंदर ऑल आउट हो जा रही है, वो भी अच्छी बैटिंग कर रही है। यहाँ भी एक सौ चौंतीस अफगानिस्तान ने बनाया, इंग्लैंड ने एक सौ पैंसठ बनाया, एक सौ चौंसठ बनाया ऑस्ट्रेलिया ने, ओमान ने भी एक सौ पच्चीस बना दिया। अब वही बात इसमें भी कॉमन है कि ओमान जैसी टीम ऑस्ट्रेलिया के सामने भी इन्होंने एक सौ पच्चीस बनाया, यानी दोनों इनिंग में बैटिंग के लायक पिच होती है। अगर यहाँ पे पहले बैटिंग आ जाती है यूएसए की, तो ऐसा नहीं है कि बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम जीतेगी, फिर वेस्ट इंडीज चेस कर लेगी। ग्यारह विकेट पेसर और दो विकेट स्पिनर। एक सौ नौ पे ऑल आउट हो गई ओमान की टीम। नामीबिया ने इसको आ, मतलब ये टाई हो गया तो सुपर ओवर में मुकाबला हुआ था, ग्यारह विकेट पेसर और पाँच विकेट स्पिनर। हर मैच में वही कॉमन चीज़ है, बस इसमें थोड़ा कम रन बना क्योंकि दोनों कमज़ोर टीम थी। नामीबिया फिर भी थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग टीम है। हमारा व्हाट्सअप नंबर सेव करके रखिएगा, अगर आप Dream11 में लॉस में हो तो केवल saga flashback के इसी नंबर पे आप मैसेज करके अपने लॉस को रिकवर कर सकते हो, nine one four zero two double three four seven four. इसके अलावा और कोई भी हमारा व्हाट्सअप नंबर नहीं है। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। अब यहाँ पे डिटेल में वेन्यू एंड Pitch Report देख लेते हैं। तो इंटरनेशनल देखते हैं पहले, चूंकि ये इंटरनेशनल मैच है। अट्ठाईस में से उन्नीस बार बैटिंग फर्स्ट ने विन किया है, इसीलिए आपने देखा कि जो मैंने आपको दिखाया भी उसमें से लास्ट के दोनों मैच बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने जीता है, क्योंकि बाद में पिच थोड़ी सी स्लो हो जाती है, बैटिंग करना थोड़ा डिफिकल्ट होता है यहाँ पे। सेकंड बैटिंग ने नौ मैच जीते हैं, एक सौ साठ का एवरेज स्कोर है जो कि बड़ा स्कोर है, अच्छे स्कोर बनते हैं। दो सौ चौबीस हाईएस्ट है वेस्ट इंडीज़ का, अस्सी लोएस्ट है अफगानिस्तान का। एंड चार बार एक सौ नब्बे प्लस बना है, सात बार एक सौ सत्तर से एक सौ नब्बे, आठ बार एक सौ पचास से एक सौ उनहत्तर।
और 9 बार 150 के नीचे बना है। इसके अलावा डोमेस्टिक मैच का भी मैंने यहाँ पे स्टैट्स लिखा हुआ है। यहाँ भी वही कॉमन चीज़ है कि बैटिंग फर्स्ट करने वाले टीम ने ज़्यादा मैचेस जीते हैं। बाकी आप यहाँ पे रीड कर लेना स्क्रीनशॉट लेकर के। हम इंटरनेशनल पे फोकस करेंगे। अब इस वेन्यू पे देख लेते हैं कौन से प्लेयर अच्छा खेलते हैं। चूँकि यूएसए ने यहाँ पे कोई भी मैच नहीं खेला है तो यूएसए के प्लेयर का यहाँ पे रिकॉर्ड नहीं है। जोनाथन चार्ल्स ने दो मैच खेला है, इकतालीस बनाया है। ब्रैडन किंग ने छः मैच में एक सौ चौवालीस बनाया है। तो ब्रैडन किंग का बहुत अच्छा रिकॉर्ड है यहाँ पे। लास्ट के दो तीन मैच से फ्लॉप जा रहे हैं किंग, इस मैच में वापसी कर सकते हैं अच्छी इनिंग से। निकोलस पूरन बहुत अच्छी फॉर्म में आठ मैच में दो सौ बावन बनाया है इस वेन्यू पे और रिसेंट फॉर्म भी इनकी अच्छी है, मैं आगे दिखाऊंगा आपको। रसेल ने पाँच मैच में बासठ और तीन विकेट लिया। रसेल की बैटिंग नहीं आ पाती है आजकल, ज़्यादा बॉल खेलने का मौका नहीं मिलता है, काफ़ी नीचे बैटिंग आती है। रॉवेन पॉवेल पाँच मैच में एक सौ तिरासी, इकसठ का एवरेज, यानी सबसे अच्छा रिकॉर्ड एवरेज वाइज कहा जाए तो रॉवेन पॉवेल का है। रोमारियो सेफर्ट ने यहाँ पे सात में आठ विकेट लिए हैं, अकील हुसैन ने सात में आठ लिए और अलजारी जोसेफ ने एक में तीन लिए हुए हैं। दोनों टीम के बीच में हेड टू हेड कोई भी मुकाबला नहीं हुआ है। बाकी रिसेंट मैच की बात करें तो लास्ट मैच वेस्ट इंडीज हार के आ रही है, यूएसए लास्ट के दो मैच हार के आ रही है, एक लीग स्टेज वाला हारा था लास्ट वाला और एक मैच सुपर एट का हारा है। आगे चलते हैं, दोनों टीम की Playing11 देख लेते हैं। जोनाथन चार्ल्स ओपनिंग करेंगे ब्रैंडन किंग के साथ, फिर निकोलस पूरन है, रॉवेन पॉवेल है, आंद्रे रसेल, रदरफोर्ड है, Romario Shepherd, Roston Chase, Akeal Hosein, Alzarri Joseph और जी मोटी। अब यहाँ पे यूएसए की Playing11 देख लेते हैं। स्टीवन टेलर गॉस के साथ ओपनिंग करेंगे। अगर मोनाक पटेल फिट होते हैं तो खेलेंगे और कैप्टनसी करेंगे, अदरवाइज यही Playing11 रहेगी। और लास्ट मैच इन्होंने ये भले ही हार के आ रही है लेकिन साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट इन्होंने बहुत अच्छा खेला था। नीतीश कुमार हैं, फिर Aaron Jones, Corey Anderson, Jahangir, Harmeet Singh, Ali Khan, Jessy Singh, Kenjige and Saurabh Netravalkar. Kenjige last match जो फ्लॉप रहे थे तो इनको हो सकता है हटा दिया जाए। अब यहाँ पे अलग अलग प्लेयर का इंडिविजुअली हम देख लेते हैं, करियर समरी देखेंगे, रिसेंट फॉर्म देखेंगे, हेड टू हेड वेन्यू देखेंगे। तो जोनाथन चार्ल्स एक्सपीरियंस है अच्छा खासा, अच्छी फॉर्म में आ गए हैं लास्ट के दो मैच से, बीच में जीरो था, उसके पहले ही फोर्टी फोर था, अच्छे प्लेयर है। वेन्यू पे कोई खास बहुत अच्छा रिकॉर्ड नहीं है बट एक्सपीरियंस है, अच्छा कर सकते हैं अपने होम ग्राउंड पे। ब्रैडन किंग की बात की जाए बहुत एक्सपीरियंस है, लास्ट मैच में शुरुआत अच्छी की थी, लास्ट के तीन मैच में फ्लॉप होने के बाद बट फिर आउट हो गए थे गलत शॉट मार के। वेन्यू पे इनका काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड है। निकोलस पूरन बहुत ही शानदार फॉर्म में है, छत्तीस अंठानवे, जहां इन्होंने अंठानवे बनाया था हमने इनको वाइस कैप्टन बनाया था उस मैच में। फिर इसके बाद तिरानवे मैच में दो सौ दो हज़ार अड़तालीस रन है, करियर में काफ़ी एक्सपीरियंस है, वेन्यू पे भी इनका अच्छा रिकॉर्ड है। रॉवेन पॉवेल नंबर चार पे बैटिंग करने आ रहे हैं, अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं, छत्तीस छब्बीस इस तरीके से स्कोर है एंड करियर में भी अच्छा एक्सपीरियंस है और वेन्यू पे सबसे अच्छा रिकॉर्ड इन्हीं का है, एवरेज सिक्सटी वन का है। आंद्रे रसेल काफ़ी नीचे बैटिंग कर रहे हैं, बैटिंग नहीं आ पा रही है और विकेट ले रहे हैं, एक एक विकेट अब मिल रहा है, उतना कोई खास परफॉर्मेंस नहीं है बट इंपॉर्टेंट रहेंगे। इसके अलावा वेन्यू पे ठीक रिकॉर्ड है इनका।
इसके अलावा रदरफोर्ड है, यहाँ पे इन्होंने अड़सठ बनाया, यहाँ अट्ठाईस बनाया, कम बॉल पे ज़्यादा रन बनाने के लिए कैपेबल है, बट dream11 की स्मॉल लीग में हम इनको नहीं ले सकते हैं, काफ़ी नीचे बैटिंग आती है। इसके अलावा रोमारियो सेफर्ड भी कुछ खास नहीं कर पा रहे, लगातार फ्लॉप हो रहे हैं, बट यूएसए के अगेंस्ट विकेट ले सकते हैं, बैटिंग नहीं आएगी, बहुत कम चांस है, एक परसेंट चांस है कि बैटिंग आएगी। इसके अलावा वेन्यू पर ठीक रिकॉर्ड है, सात मैच में आठ विकेट है। रोस्टन चेस खेल भी रहे हैं तो उतना इनको मौका नहीं मिल रहा है। लेफ्ट हैंडर के अगेंस्ट बॉलिंग करते हैं, लेफ्ट हैंडर बहुत सारे हैं यूएसए की टीम में, तो इनको चार ओवर करने का मौका मिलेगा, विकेट ले सकते हैं। बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा नीचे है इनका, ऊपर किया जा सकता है। इसके अलावा अकील हुसैन लास्ट मैच में विकेटलेस गए, लेकिन इस सीजन बहुत अच्छा किया है वर्ल्ड कप में, एक्सपीरियंस अच्छा है, वेन्यू पे भी अच्छा रिकॉर्ड है, सात मैच में नौ विकेट है। अलजारी जोसेफ इनके मेन पेसर है जो कि डेथ ओवर में आते हैं, लास्ट मैच में विकेटलेस गए थे, उसके पहले बहुत अच्छा करके आ रहे हैं और वेन्यू पे भी एक मैच खेला है, तीन विकेट लिया है। मोटी इनके एक और बहुत अच्छे स्पिनर, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, तेरह मैच में बीस विकेट है, बहुत विकेट लेते हैं। लास्ट मैच में जीरो गया था, लेकिन लगातार विकेट्स मिलता है इनको। साई होप को लास्ट मैच में चांस दिया गया था, अच्छे प्लेयर है, अच्छा परफॉर्मेंस किया था, पच्चीस रन बनाया था और काफ़ी एक्सपीरियंस है। मेनली ओडीआई के लिए जाने जाते हैं, बट आजकल टी ट्वेंटी में भी अच्छा करते हैं। वेन्यू पे कोई खास रिकॉर्ड नहीं है। ओबेड मकोय लास्ट मैच में तीन विकेट लिया था इन्होंने, अच्छी बॉलिंग की थी। अफगानिस्तान के अगेंस्ट जो मैच हुआ था, पैंतीस मैच में उनचास विकेट है, बहुत एक्सपीरियंस है, ये भी इंपॉर्टेंट रहेंगे। आपको वेस्ट इंडीज़ के सारे बॉलर लेकर के चलने हैं। इसके अलावा यहाँ पे हैतमायर कम चांस से खेलेंगे, आपको पता है बहुत अच्छे प्लेयर है। इसके अलावा जोसेफ का भी कम चांस से खेलेंगे। अब आते हैं यूएसए के प्लेयर का देख लेते हैं। स्टीवन टेलर कुछ ना कुछ बैटिंग से कंट्रीब्यूशन कर रहे हैं, बट बॉलिंग उतनी मिल नहीं रही है। वैसे काफ़ी एक्सपीरियंस है, काफ़ी अच्छे प्लेयर है और वेस्ट इंडीज़ के ही प्लेयर हैं। इनका जो होम ग्राउंड है वो वेस्ट इंडीज़ का ही है, कोई आयरलैंड का है, नाम आप देख लेना। इसके अलावा गॉस ने साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट अस्सी रन की पारी खेली थी, बीच में एक और मैच में पैंसठ पैंतीस बनाया था। कैपेबल है काफ़ी रन बनाने के लिए, इंपॉर्टेंट रहेंगे आपके लिए। इसके अलावा यहाँ पे देख सकते हो नीतीश कुमार, ये कुछ खास नहीं कर पा रहे हैं, प्लेयर ठीक ठाक है, ग्रैंड लीग में ट्राई करना। आरोन जोन्स इनके जो मेन प्लेयर हैं, कैप्टन भी हैं टीम के, ये नहीं अच्छा कर पा रहे हैं। और अगर मोनांक पटेल आएंगे तो वो कैप्टनसी करेंगे। लास्ट के दो मैच से फ्लॉप जा रहे हैं, उसके पहले मैच विनिंग इनिंग खेली थी इन्होंने, अच्छे प्लेयर है, अच्छा कर सकते हैं। कोरी एंडरसन को उतना मौका नहीं मिल रहा है, एकदम बिल्कुल लास्ट में इनको बॉलिंग करने का मौका मिल रहा है, वहाँ विकेट नहीं मिल रहा है, ना तो प्रमोट किया जा रहा है, जबकि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर इनके कोरी एंडरसन है, बट जब मौका ही नहीं दिया जा रहा है तो हमारी टीम में जगह नहीं बन पाती है। जहांगीर लगातार दो मैच से फ्लॉप हो रहे हैं। हरमीत सिंह इनके और मस्ट पिक प्लेयर है, अड़तीस रन दो विकेट। आपको पता होगा हरमीत सिंह वही प्लेयर है जब इंडिया ने अंडर नाइनटीन वर्ल्ड कप खेला था तो उन्मुक्त चंद की कैप्टनसी में इन्होंने भी खेला था। ये इंडिया ओरिजिन के ही प्लेयर हैं और बहुत अच्छे प्लेयर हैं और इन्होंने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस लास्ट मैच में भी किया साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट, इंपॉर्टेंट है।
इसके अलावा जसदीप सिंह उतने इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगे। अली खान लास्ट मैच में विकेट लेस गए थे, इनको चार ओवर मिलता है, डेथ ओवर में करते हैं तो विकेट इनको मिल सकता है, ये भी एक अच्छे प्लेयर है। नेत्रवलकर को तो लेके चलना ही है, इनको लगातार विकेट्स मिल रहा है। Left arm medium fast player है और विकेट लेते हैं। कैंजिगी की बात करें तो लास्ट मैच में जीरो विकेट था, उसके पहले तीन विकेट लिया था। लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स से विकेट मिल सकता है इनको। इसके बाद यहाँ पे इनको कम चांस से मौका मिलेगा, वैसे अच्छे प्लेयर ये भी हैं, बैटिंग बॉलिंग दोनों अच्छी कर लेते हैं। इसके अलावा एन पटेल बहुत अच्छे प्लेयर हैं, इनको मौका अभी तक मिला नहीं है वर्ल्ड कप में। मिलिंद कुमार को मौका नहीं मिला है। मोनाक पटेल अगर खेलते हैं तो ये बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करने के बाद इंजर्ड हुए हैं, सत्ताईस मैच में पाँच सौ सात रन और वापसी कर सकते हैं। ये हमारी एक डेमो टीम है Dream11 की। तो हमने यहाँ पे तीन प्लेयर लिए हैं यूएसए के, गॉस को लिया है, नेत्रवलकर को लिया है और हरमीत सिंह को लिया है। अगर कोरी एंडरसन को प्रॉपर मौका मिलता है तो वो मेरी टीम में ज़रूर होते। इसके अलावा मैंने यहाँ पे लेफ्ट हैंडर को ध्यान में रखते हुए रोस्टन चेस को अपनी टीम में जगह दी है। बाकी इसके अलावा टॉप थ्री मैंने यहाँ पे लिया है, Johnson Charles, Brandon King opening करेंगे, फिर वन डाउन निकोलस पूरन आएंगे, फिर रोस्टन चेस आ सकते हैं। नहीं तो फिर आप रोस्टन चेस की जगह पे रोवन पॉवेल को ले सकते हो, नंबर चार पे आ रहे हैं, तो ये भी एक चेंज आप कर सकते हो। बाकी मैंने इनके जो चार मेन बॉलर हैं वो मैंने लिए हैं और रोस्टन चेस भी इस मैच में तीन चार ओवर कराएंगे लेफ्ट हैंडर होने की वजह से। इसके अलावा यहाँ पे कुछ हमारी प्रीवियस विनिंग है जिसका लाइव विनिंग प्रूफ का वीडियो इसी चैनल के वीडियो सेक्शन में मिल जाएगा। बात करते हैं पेड मेंबरशिप की। हमारा एकमात्र व्हाट्सअप नंबर है nine one four zero two double three four seven four. हमारा पेड मेंबरशिप का चार्ज मार्केट में सबसे ज़्यादा हाई है, विनिंग भी सबसे ज़्यादा हाई होती है। एक हमने कंबाइंड पैकेज लॉन्च किया था जिसके सारे स्पॉट फुल हो चुके हैं। अगर आप मैसेज करते हो जितनी जल्दी से जल्दी मेंबरशिप के लिए, अगर जब हम नेक्स्ट टाइम स्पॉट अनाउंस करेंगे तो आपको पहले प्रेफरेंस दिया जाएगा। विटिलिटी ब्लास्ट और टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का आप कंबाइंड पैकेज हमसे ले सकते हो। अभी जस्ट स्टार्ट हुआ है विटिलिटी ब्लास्ट, अभी बहुत सारे मैचेज हैं और वर्ल्ड कप में अभी मेन मेन मैचेज बाकी ही हैं, तो आप उसमें भी अपने लॉसेज को रिकवर कर सकते हो। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। आपका होस्ट दोस्त अंकुर साइनिंग आउट, बाय बाय।